गाइज अगर आप वीडियो शूट करना पसंद करते हो, चाहे वो गेमिंग वीडियोस हो या फिर पॉडकास्ट हो या फिर इस तरीके से टॉकिंग हेड वीडियोस हो, तो ऑडियो बहुत ज़्यादा मैटर करता है और ऑडियो कैप्चर करने के लिए हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है माइक्रोफोन की। अब देखो, आज मेरे पास है यहाँ पे एक सुंदर सा दिखने वाला आरजीबी माइक्रोफोन जो कि fifine कंपनी की ओर से। अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ fifine A6v microphone की। अब इसे ampligame भी कहा जाता है, तो दो दो नाम है Amazon के ऊपर, आप दोनों नाम से इसे सर्च कर सकते हो। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप बजट में एक काफ़ी अच्छा माइक्रोफोन ढूंढ रहे हो तो यार ट्रस्ट मी, ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते सीधा वीडियो की ओर। सबसे पहले Unboxing की बात करें तो Unboxing नहीं कर सकते क्योंकि मैंने ऑलरेडी किया है, बट आपको एक overview ज़रूर दूंगा। इस तरीके के बॉक्स पैकेजिंग में आता है। सामने के साइड पे आपको A6v की ब्रांडिंग आती है, बीच में कुछ इसके की स्पेसिफिकेशन दिए है और नीचे देखे तो यहाँ पे ampligame की ब्रांडिंग है। अब देखो, इसके नाम को लेके थोड़ा सा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है, कोई कोई इसे fifine कह सकता है, fifine कह सकता है, या फिर जैसे मैंने बोला वीडियो के स्टार्ट में fifine, जो कि एक्चुअल नाम है। हालांकि you know थोड़ा सा सुनने में ऑकवर्ड लगता है, बट जो है वो है। तो बॉक्स के बैक साइड में अगर बताऊँ तो एक बार फिर से ampligame की यहाँ पे ब्रांडिंग है, ऊपर के साइड पे स्पेसिफिकेशन एंड कुछ features यहाँ पे दिए गए और आरजीबी यहाँ पे बॉटम में आप देख सकते हो। तो साइड में ampligame की ब्रांडिंग और नीचे भी यहाँ पे ऊपर के साइड पे भी ampligame। तो ampligame बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, तो हम A6v बोले या ampligame बोले, आप कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिए। तो यार ये था बॉक्स। बॉक्स जैसे ही ओपन करते हैं आपको सबसे पहले यहाँ पे यूज़र गाइड देखने मिलता है। यूज़र गाइड के बाद आप और थोड़ा सा ऊपर की पर्ची अगर हटा दो तो वहाँ पे आपको केबल देखने मिल जाएगी जो कि type C to type A cable है। तो यस, टाइप सी पे चलता है ये माइक्रोफोन और यूएसबी आप लैपटॉप में कनेक्ट कर सकते हो। आगे बताऊंगा वो सारी चीज़ें। उसके बाद में माइक आपको मिलता है जो कि आप देख सकते हो किस तरीके से आपको मिलता है, इसी सेम कंडीशन में आपको मिल जाएगा। और लास्ट में आपको मिलता है इसका स्टैंड जिसके ऊपर आप इस माइक्रोफोन को माउंट कर सकते हो। अब ये थी बेसिक चीज़ें जो आपको बॉक्स के अंदर मिलती है। अब माइक के overview की अगर मैं बात करूँ यार, तो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड है, तो प्लास्टिक बिल्ड है तो ख़राब नहीं है, प्लास्टिक काफ़ी अच्छा है और लुक वाइज तो आप देख ही सकते हो कितना अच्छा लगता है। स्टैंड जो है यहाँ पे कंप्लीट मेटल है, तो वो एक सिक्योर वाली चीज़ है। अब इसका जो सामने आपको ये पॉप फिल्टर मिलता है ये भी प्लास्टिक है, बट जो मैश है इसका गाइस ये मेटल का है। और माइक की भी अगर मैं बात करूँ तो अगर बॉडी छोड़े जो माइक का भी मैश है तो वो भी आपको यहाँ पे मेटल का देखने मिलता है। और अंदर के साइड पे आरजीबी का लुक जो है वो काफ़ी अच्छे से निकल के आता है। बैक साइड में आपको इसके टाइप सी पोर्ट मिलता है जो आप केबल से कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। और टाइप सी जो पोर्ट है आपको टाइप सी वाला कनेक्टर यहाँ पे कनेक्ट करना है और जो यूएसबी वाला पार्ट है वो आपको लैपटॉप में कनेक्ट करना है। तो ये जो माइक्रोफोन है दोस्तों ये आप विंडोज़ लैपटॉप और मैक दोनों के साथ यूज़ कर सकते हो। कैसे आगे बता दूँ फिर से।
अब एक चीज़ मुझे थोड़ा सा यहाँ पे you know highlight करना है, जो इसका स्टैंड है जो कम्प्लीटली मेटल का है, इसका ओवरऑल वेट जो है यहाँ पे माइक से ज़्यादा है। तो यस, माइक आप देख सकते हो किस तरीके की कंडीशन में आता है। अब ये जो जिस माउंट के ऊपर ये माइक आता है उससे ये निकलता नहीं है, यहाँ पे ये अटैच है और आप उसे निकाल नहीं सकते हो। और बॉटम में आपको यहाँ पे वॉल्यूम का एक की मिल जाता है। अब आप सोचोगे कि यहाँ पे ऑन ऑफ बटन कहाँ पे, तो ऑन ऑफ बटन कहीं पे भी नहीं है। जैसे ही आप माइक को कनेक्ट करते हो लैपटॉप के साथ, ऑटोमेटिकली ये ऑन हो जाएगा। और ऊपर वाला जो पार्ट है इसका, ये जो है यहाँ पे आपको माइक्रोफोन का जो है साइन दिख रहा होगा, ये म्यूट और अनम्यूट करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर टैप करते हो, आरजीबी लाइट बंद हो जाएगी। तो अभी ये कुछ रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा है। और जैसे ही आप एक बार फिर से ऊपर टैप करोगे तो आरजीबी लाइट ऑन हो जाएगी। तो ये ऑन ऑफ का तरीका है या फिर म्यूट अनम्यूट का तरीका है, आप इससे पता कर सकते हो कि माइक रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं। आरजीबी चालू है तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट है, अगर आरजीबी इस तरीके से बंद है तो रिकॉर्डिंग ऑफ है। तो बस दोस्तों यही कुछ बेसिक overview है इस माइक्रोफोन का, और बिल्ड क्वालिटी डेफिनेटली काफ़ी अच्छी है। अब बढ़ते हैं इसके माइक्रोफोन टेस्ट की ओर, जिसके लिए आप इतने टाइम से रुके थे।
दोस्तों ये जो ऑडियो आप सुन रहे हो ये है fifine A six V R G B microphone से, और मैं माइक से लगभग यहाँ पे 10 से 15 सेंटीमीटर की दूरी पे हूँ, तो कुछ इस तरीके से ये ऑडियो कैप्चर करता है। अब यहाँ पे मैं इस माइक को अभी जो है म्यूट करूँगा और उसके बाद आप देख सकते हो कि किस तरीके से लाइट्स ऑफ होंगी और किस तरीके से आपको ऑडियो आउटपुट मिलता है। मैं इसे अनम्यूट करता हूँ, यहाँ पे एक बार फिर से ये जो है ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देगा। तो यार आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये फीचर कैसा लगा और इसका जो माइक क्वालिटी है वो भी आपको कैसा लगा, याद से बताइए। और चैनल पर अगर आप नए हो सब्सक्राइब भी कर दो।
तो दोस्तों mic test जो है यहाँ पे हो चुका है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी और जिस प्राइस पॉइंट पे आता है उस प्राइस पॉइंट पे ये जस्टिफाइड है या नहीं। मेरे लिए तो डेफिनेटली है। अब सेटअप की अगर मैं बात करूँ तो जैसे मैंने बताया था कि ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको टाइप सी बस माइक के पीछे यहाँ पे कनेक्ट करना है और जो यूएसबी है वो आपको यहाँ पे आपके लैपटॉप में कनेक्ट करना है। ऑडासिटी सॉफ्टवेयर जो है आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो और उसके अंदर रिकॉर्डिंग कर पाओगे। फ्री सॉफ्टवेयर है, यूज़ कर लीजिए। अगर आपको मैक के साथ यूज़ करना है दोस्तों, तो अगर आपके मैक में you know type A का पोर्ट है, यूएसबी पोर्ट है, तो आप डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हो। बट अगर टाइप सी पोर्ट है, यूएसबी पोर्ट नहीं है, तो आपको यहाँ पे बस केबल चेंज करना है और केबल जो है आपको यहाँ पे type C to type C cable use करना है और उसके बाद आप मैक में भी यूज़ कर पाओगे। एक और हाईलाइटिंग चीज़ ये है दोस्तों कि सेम केबल यूज़ करके आप इसे you know आपके स्मार्टफोन के साथ भी यूज़ कर सकते हो। तो ये माइक्रोफोन आप लैपटॉप, मैक एंड आपका स्मार्टफोन, इन तीनों चीज़ों में यूज़ कर पाओगे, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आपको सीधा इसकी प्राइस बता देता हूँ जो जिस प्राइस पॉइंट पे मैंने बाय किया। अब मैंने देखो दोस्तों इसे 2800 में बाय किया था Amazon के ऊपर। एक बार फिर से बोल दूँ, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके ज़रूर checkout कीजिए। प्राइसेस चेंज होते रहते हैं, वैसे यूजुअली अंडर 3000 जो है ये आपको मिल जाएगा। अब ये माइक्रोफोन अंडर 3000 अभी तक मुझे सबसे बेस्ट लगा है। सिर्फ RGB है इसलिए नहीं, बट ऑडियो आउटपुट भी मुझे इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। हालांकि जो मेरा रीज़न था इसे बाय करने का वो RGB था, मैं टेस्ट करना चाहता था कि you know एक बस गिमिकी फीचर है या कैसा है, बट RGB काफ़ी ज़्यादा अच्छे से यहाँ पे माइक के साथ इंटीग्रेट किया है। हालांकि एक डिसअपॉइंटमेंट है कि आप RGB लाइट चेंज नहीं कर सकते, ये अपने आप महाशय जो है रंग बदलते रहते हैं, हम उसमें कुछ नहीं कर पाएंगे। बट यस, जो म्यूट और अनम्यूट वाला सिस्टम है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा इस माइक्रोफोन में, और नो डाउट माइक क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो Pros and cons आपके लिए मैं यहाँ पे सिंपल कर देता हूँ कि ये माइक्रोफोन आपको you know कौन सी अच्छी चीज़ों के साथ आता है और कौन सी बुरी चीज़ों के साथ आता है। पहले अच्छी चीज़ों की बात करेंगे। सबसे पहले तो बिल्ड क्वालिटी और जो लुक है माइक का RGB के साथ वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। स्टैंड काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी स्टर्डी है और आप आराम से you know इसे माउंट करके रिकॉर्डिंग कर सकते हो। ईजी टू यूज़ है, आप बस केबल कनेक्ट कीजिए और रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। आपको कोई पेड सॉफ्टवेयर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इनबिल्ट साउंड कार्ड आपको इसके अंदर मिलता है, जिसकी वजह से ऑडियो जो है इसका काफ़ी अच्छे से यहाँ पे कैप्चर होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये इसके प्रोज में मैं काउंट करूँगा। और एक लास्ट चीज़, ये आप जैसे मैंने बताया कि आप विंडोज़ लैपटॉप, मैक और स्मार्टफोन के साथ रिकॉर्ड कर सकते हो, ये एक एडिशनल चीज़ अच्छी है और प्राइस भी कम है। तो यस, ये सारी चीज़ें प्रोज में है। कॉन्स की अगर मैं बात करूँ तो बस मुझे एक कॉन बहुत ज़्यादा लगा कि जो वॉल्यूम नॉब है इसका वो बॉटम में है, तो हमें पता नहीं चलता है कि कौन से लेवल पे अभी रिकॉर्ड हो रहा है, क्या हो रहा है। तो वो एक डिसअपॉइंटमेंट, वो एक डिसअपॉइंटमेंट मुझे ज़रूर लगी इस पर्टिकुलर माइक्रोफोन के साथ। वरना ओवरऑल एज सच ऐसा कुछ और है नहीं इस माइक की बुराई करने के लिए। तो यार यस, डेफिनेटली अपने फाइनल वर्डिक्ट की मैं बात करूँ तो मेरी तरफ से थम्स अप है यहाँ पे fifine A6v microphone के लिए या फिर ampligame microphone के लिए। अब आप सिर्फ इसे गेमिंग के लिए नहीं, बाकी चीज़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप वॉइस ओवर करना चाहते हो तो वहाँ पे भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। एक और वर्जन आता है दोस्तों इसमें जो ए सिक्स टी है, तो वो वर्जन जो है आपको बूम आर्म के साथ मिलेगा, यानी कि जो बूम स्टैंड आता है या फिर आप कहीं पे भी टेबल पे माउंट करके उसे मूव कर सकते हो आपके हिसाब से। अगर वो आपको चाहिए तो उसका price somewhere around three thousand five hundred है, उसकी भी लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी आप checkout कर सकते हो। तो ओवरऑल यस, माइक्रोफोन के लिए थम्स अप मेरी तरफ से, आप डेफिनेटली इसे checkout कर सकते हो। बस इतना ही था दोस्तों आज की वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, थोड़ा भी पसंद आया है, हेल्पफुल लगा है, लाइक का बटन यहाँ पे है, सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे है, दोनों पे क्लिक कर दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.